नमस्कार, मैं डॉक्टर विकास शर्मा हूँ। मैं एक स्किन स्पेशलिस्ट और हेयर ट्रांसप्लांट सर्जन हूँ। आज इस वीडियो में हम एक बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में बात करने वाले हैं, finasteride vs dutasteride. काफ़ी सारे हेयर लॉस के पेशेंट्स हमारे पास आते हैं और हमसे पूछते हैं कि इन दोनों में से कौन सी मेडिसिन ज़्यादा सेफ़ है, कौन सी ज़्यादा इफ़ेक्टिव है। तो इस वीडियो में मैं आपको डिटेल में बताने वाला हूँ कि finasteride और dutasteride में क्या-क्या फ़र्क होते हैं और इनमें से कौन सी दवाई ज़्यादा बेहतर है। अंत में मैं आपको ये भी बताऊंगा कि इन दोनों दवाइयों में से मैं कौन सी दवाई ज़्यादा प्रेफर करता हूँ और क्यों। तो सबसे पहले बात करते हैं male pattern hair loss के बारे में, जिसमें ये दोनों दवाइयाँ इस्तेमाल की जाती हैं। Male pattern hair loss यानी कि पुरुषों का गंजापन सबसे कॉमन कारण है पुरुषों में हेयर लॉस होने का। इसमें आप कॉमनली देखते हैं कि ऊपर वाले हिस्से से सर के बाल जाने लग जाते हैं, साइड से बाल जाने लग जाते हैं, जो ये वाला एरिया होता है। उसके अलावा हेयर लाइन जो है वो पीछे जाने लग जाती है। तो ये सबसे कॉमन कारण है हेयर लॉस का। अब हम समझने की कोशिश करते हैं कि ये male pattern hair loss या पुरुषों का गंजापन होता क्यों है। इसके होने के मेनली दो कारण होते हैं। नंबर वन, ख़राब जीन्स, यानी अगर आपके परिवार में किसी को हेयर लॉस है तो आपको भी ये होने की संभावना रहती है। और नंबर टू कारण है DHT नाम का एक हार्मोन, जिसे डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन भी कहा जाता है। ये DHT हार्मोन टेस्टोस्टेरोन नाम के हार्मोन से हमारे शरीर में बनता है। तो जो दोनों दवाइयाँ हैं finasteride और dutasteride, ये दोनों ही dht blockers हैं। DHT और dht blockers के बारे में हमारे चैनल पर डिटेल्ड वीडियोस हैं, अगर आप इनके बारे में और डिटेल से जानना चाहें तो आप वो वीडियोस भी देख सकते हैं। तो ये दोनों ही दवाइयाँ DHT के बनने को रोकती हैं। जब हमारे शरीर में DHT कम बनता है तो हमारे बाल ज़्यादा स्वस्थ हो पाते हैं, hair fall कम हो जाता है, बाल थोड़े मोटे हो जाते हैं, थोड़े लंबे हो जाते हैं और थोड़े डार्क कलर के हो जाते हैं, जिससे कि बालों की डेंसिटी ज़्यादा नज़र आती है। अब हम बात करते हैं finasteride और dutasteride के कंपैरिजन के बारे में। सबसे पहला फ़र्क है इन दोनों के काम करने के तरीके में। तो ये दोनों ही दवाइयाँ dht blockers हैं, यानी कि टेस्टोस्टेरोन से DHT का जो प्रोडक्शन है वो कम कर देती हैं। टेस्टोस्टेरोन से जब DHT बनता है, इसमें एक एंजाइम 5 अल्फा रिडक्टेस का एक महत्वपूर्ण रोल होता है। तो जब ये एंजाइम 5 अल्फा रिडक्टेस टेस्टोस्टेरोन के संपर्क में आता है तो ये टेस्टोस्टेरोन को डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन बना देता है। डाइहाइड्रोटेस्टोस्टेरोन उसके बाद हमारे बालों को नुकसान पहुंचाता है। तो जो ये एंजाइम है 5 अल्फा रिडक्टेस, इसके दो प्रकार होते हैं, टाइप 1 और टाइप 2। टाइप 1 जो है वो लिवर और स्किन में मेनली पाया जाता है। टाइप 2 प्रकार जो है वो मेनली प्रोस्टेट में पाया जाता है और इसका कुछ अमाउंट लिवर और स्किन में भी पाया जाता है। finasteride जो दवा है ये मेनली टाइप 2 को अफेक्ट करती है, टाइप 2 को ब्लॉक करती है। तो जैसे मैंने बताया, टाइप 2 स्किन में बहुत कम मात्रा में होता है।
दूसरा, dutasteride जो है वो टाइप वन और टाइप टू दोनों को ही ब्लॉक करती है। तो टाइप वन स्किन में बहुत ज़्यादा प्रेजेंट होता है और टाइप टू बहुत कम प्रेजेंट होता है। तो dutasteride इन दोनों प्रकारों को ब्लॉक करके ऑलमोस्ट कंप्लीट ब्लॉकेज हमें देती है डीएचटी का, जिससे कि ये ज़्यादा असर दिखाती है। अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि finasteride या dutasteride में से कौन सी दवा ज़्यादा इफेक्टिव है। तो जैसे मैंने आपको बताया, dutasteride टाइप वन और टाइप टू दोनों ही एंजाइम्स को ब्लॉक कर देता है, जिससे कि जो शरीर में डीएचटी का रिडक्शन है वो ज़्यादा इफेक्टिवली हो पाता है। Finasteride सिर्फ टाइप टू को ब्लॉक करता है तो डीएचटी का रिडक्शन तो होता है बट dutasteride के मुकाबले कम। तो ये डीएचटी जो है, जैसे मैंने आपको बताया, हमारे बालों को छोटा करता है, उनकी लेंथ बढ़ने नहीं देता, उनकी थिकनेस को कम कर देता है और साथ ही साथ उनका कलर भी लाइट कर देता है। तो जब डीएचटी अच्छे तरीके से ब्लॉक हो पाता है तो ऐसा देखा गया है कि dutasteride इन प्रॉपर्टीज़ को रिवर्स कर पाने में ज़्यादा सक्षम है, यानी कि dutasteride से आपके बाल ज़्यादा लंबे होते हैं एज़ कंपेयर टू finasteride, ज़्यादा थिक हो जाते हैं एज़ कंपेयर टू finasteride और ज़्यादा घने लगते हैं as compare to finasteride. Also new hair growth भी ज़्यादा होती है विद dutasteride. अब हम ये समझने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों में से कौन सी दवाई एफ डी ए अप्रूव्ड है। तो male pattern hair loss में finasteride U S F D A द्वारा अप्रूव्ड मेडिसिन है। Dutasteride male pattern hair loss में अप्रूव्ड नहीं है, बट ये प्रोस्टेट डिजीज़ में अप्रूव्ड मेडिसिन है। अब समझने की कोशिश करते हैं कि इन दोनों दवाइयों में से Side Effects किसके कम होते हैं, यानी कौन सी दवाई ज़्यादा सुरक्षित है। तो स्टडीज़ में ऐसा देखा गया है कि दोनों के Side Effects करीब करीब एक जैसे होते हैं और ये सेम फ्रीक्वेंसी में पेशेंट्स में पाए जाते हैं, यानी कि जो इनके होने की फ्रीक्वेंसी है वो भी दोनों में ऑलमोस्ट करीब करीब सिमिलर है। तो जो Side Effects कॉमनली देखे जाते हैं इन दोनों दवाइयों से वो हैं lack of interest in sexual activities, इसके अलावा इजैकुलेटरी डिसफंक्शन या फिर इरेक्टाइल डिसफंक्शन। कुछ कुछ पेशेंट्स में गाइनेकोमेजिया भी देखा जाता है। जब आप ये दवाइयाँ लंबे समय तक इस्तेमाल करते हैं तो ऐसा देखा गया है कि सेक्सुअल Side Effects होने के चांसेस थोड़े-थोड़े कम हो जाते हैं। इसके अलावा हाई ग्रेड प्रोस्टेटिक कैंसर भी रिपोर्टेड है इन दवाइयों के साथ, पर इसके बारे में बहुत ही कम स्टडीज़ अवेलेबल हैं तो कुछ भी पक्का कहना मुश्किल होगा। अब जानने की कोशिश करते हैं कि मैं कौन सी दवाई प्रेफर करता हूँ इन दोनों में से। जब कोई पेशेंट मिनॉक्सिडिल या पीआरपी से अच्छे रिजल्ट नहीं मिलते हैं किसी पेशेंट को, तो उस सिचुएशन में हम finasteride या dutasteride के बारे में सोच सकते हैं। Finasteride मेरी नज़र में फ़र्स्ट प्रेफरेंस रहती है क्योंकि इसके बारे में ज़्यादा स्टडीज़ अवेलेबल हैं, बहुत टाइम से ये U S F D A approved है और इसके बारे में जो डेटा है वो ज़्यादा है as compare to dutasteride. Dutasteride अभी रिसेंटली कुछ सालों पहले ही यूज़ होना शुरू हुआ है male pattern hair loss में, तो इसका डेटा बहुत लिमिटेड है, तो इसलिए finasteride हमारी फर्स्ट प्रेफरेंस रहती है। अगर किसी पेशेंट को finasteride से भी इंप्रूवमेंट ना मिले तो हम dutasteride यूज़ कर सकते हैं। तो इस वीडियो में मैंने आपको finasteride और dutasteride के कंपैरिजन के बारे में डिटेल से बताने की कोशिश की है। इसके अलावा भी अगर आपको कुछ क्वेश्चंस हों जो कि मैं आंसर नहीं कर पाया हूँ इस वीडियो में, तो आप कमेंट सेक्शन में मुझसे पूछ सकते हैं, मैं उनका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा।
Please subscribe to our channel and for more such videos and information, please click on the bell icon. You can also follow us on Facebook, Twitter and Instagram.